नमस्कार दोस्तों दोस्तों अनंत काल सर्प योग के बारे में आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। यदि जातक के जन्मांग के प्रथम भाव में राहु और सप्तम भाव में केतु हो तथा इसके बीच सारे ग्रह आ जाएं तो अनंत काल सर्प योग बनता है। जातक के घर में कलह होती है, परिवार वालों या मित्रों से धोखा मिलने की आशंका हमेशा बनी रहती है, मानसिक रूप से व्यक्ति परेशान रहता है। हालांकि ऐसे लोग सिर्फ अपने ही मन की करते हैं। तो इसके लिए आपको उपाय जो करने चाहिए, आप अनंत काल सर्प दोष होने पर आप नाग पंचमी के दिन एक मुखी, आठ मुखी, नौ मुखी रुद्राक्ष धारण करें। यदि इस दोष के कारण स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता हो तो नाग पंचमी के दिन रांगे एक धातु से बने हुए सिक्का जल में प्रवाहित करें। तो दोस्तों यह थे अनंत काल सर्प योग दोष के बारे में चर्चा। आप अपनी कुंडली का संपूर्ण विश्लेषण अगर करवाना चाहते हैं तो आप हमें हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जय श्री राम दोस्तों।